हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? तो दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा रेसिपी है बहुत टेस्टी, बहुत ही यूनिक, बहुत ही सालों साल तक चलने वाली अच्छी सी रेसिपी हम लेके आए हैं, जिसे कि आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं खूब सारा, और इसे लंबे समय तक आप इसका लुत्फ़ भी उठा सकते हैं। तो यहाँ पे आज हम बनाने वाले हैं मैंगो का खट्टा मीठा अचार, जो कि दादी नानी बना के रखती थी और उनका अचार जो होता था सालों तक ख़राब नहीं होता था और वो खूब सारा बना के स्टोर भी करती थी। तो इसी रेसिपी को हम लेके आए हैं उन्हीं के जैसा जैसे वो बनाती थी। तो यहाँ पे हमने मैंगो को ले लिया है और ये हमने पेड़ से ताज़े मैंगो को तोड़वा लिया था। अब हम इसको अच्छे से वॉश करेंगे। तो ये देख सकते हैं कितना प्यारा सा इसका लुक आया हुआ और कलर कितना अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, इसे हम पहले पानी से वॉश कर लेंगे। तो आप इसे अच्छे से पहले साफ़ कर लें, क्योंकि इसके ऊपर जो इसका लिक्विडी पदार्थ लगा होता है वो अच्छा नहीं लगता, काफ़ी कसैला लगता है। और फ्रेंड्स, उससे क्या होगा कि अचार का आपका जो टेस्ट है वो बिगड़ जाता है। तो आप इसे पहले अच्छे से वॉश कर लें, एक दो बार में जितने में आप अच्छे से साफ़ कर सके उसे कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने डायरेक्ट इसको पेड़ से तुड़वाया हुआ है, तो इसमें धूल मिट्टी तो हल्का फुल्का ही लगा होगा, क्योंकि ज़मीन पे नहीं गिरा है, तो हम इसे एक बार ही धो रहे हैं। अगर आप पेड़ पर से तोड़ने के बाद ज़मीन पे अगर गिर जाता है या फिर ज़्यादा वो हो तो आप इसे दो बार धो लीजिए। और इसके बाद हम इसे ले लेंगे और पानी को हटा देंगे साइड में। और फ्रेंड्स, क्या करते हैं, हम इसको पहले छील लेंगे। तो यहाँ पे हम इसे नाइफ की हेल्प से छील ले रहे हैं। आप इसे जैसे भी इजी हो, आसानी हो आपको छीलने में, आप उस तरह से छील के इसे तैयार कर लें। तो दोस्तों, आम ऐसी चीज़ है जो हर किसी को पसंद आती है, कोई इसे देख के ना नहीं कहता है। और आम से बनी कोई भी रेसिपी हो, इसे सब बहुत पसंद करते हैं। और ये आज की जो रेसिपी हमारी है, इसे तो बच्चे बूढ़े सभी अच्छे से इसे चाव से खाते भी हैं और पसंद भी करते हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना इस रेसिपी को आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो आज मैं बिल्कुल जैसे हमारी दादी नानी बनाती थी, हम वैसे आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से ये आप देख सकते हैं, हमारी नानी लोग जब ऐसे दादी लोग छीलती थी तो हम लोग इस तरह से इसके छिलके से खेलते थे। तो आम को देखने के बाद फ्रेंड्स बचपन की यादें ताज़ा हो जाती हैं। तो इस तरह से वो लोग हमें छील छील के डराया करती थी जब हम लोग कोई शरारत करते थे तो, कि ये सांप है, इसको सांप का नाम दे करके हमें बदनाम क्या करती थी, जिससे हम लोग डर जाते थे और कोई भी शरारत करने से पहले सोचते रहते थे। तो खैर छोड़िए, हम इस तरह से और आम को छील लेते हैं यहाँ पे।
तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने जितना बनाना था उतना आम को हमने छील लिया है। और ये आप देख सकते हैं, मुझे तो इसका कलर और लुक दोनों कितना अच्छा लग रहा है। इससे इसे काटने का मन नहीं कर रहा, लेकिन क्या करें, काटना तो पड़ेगा ही। तो अब हम इसे एक आम से चार भाग में डिवाइड कर लेंगे। अगर आप अगर आपका आम बड़ा हो तो आप इसे चार से ज़्यादा भाग में भी डिवाइड कर सकते हैं, बट यहाँ पे मीडियम साइज़ का आम हमने लिया हुआ है तो इसे हम चार भागों में ही करेंगे, काफ़ी रहेगा। तो इस तरह से हम सारे आम की कटिंग कर लेंगे पहले। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमने सारे आम को काट लिया है, एक से चार भाग कर दिया है। और ये अब इसके बाद इसका नंबर आता है बीज निकालने का। तो आप इसके बीज को भी निकालें और बीज के साथ जो इसका एक वाइट कलर का प्लास्टिक लगा होता है बीज के ऊपर, उसे भी निकाल दें, नहीं तो खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो हम एक चाकू के हेल्प से बहुत क्लीन क्लीन करके इसे अच्छे से निकाल लेंगे, इसके इसके बीज के साथ साथ इसकी प्लास्टिक भी निकल जाए। और इस तरह से दोस्तों हम सारे बीज को निकाल लेंगे। तो आपने तो बहुत तरह की चटनियाँ खाई होंगी और बहुत तरह से आप लोगों ने देखा भी होगा, बहुत सारे लोग बनाते रहते हैं, पर इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। यकीन मानिए बार बार बनाना पसंद करेंगी और ये इतना टेस्टी स्वादिष्ट बनता है। और फ्रेंड्स इसकी खास बात ये है कि अगर आप इसे अच्छे से स्टोर करके रखें तो लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, इसके बीज को निकालने के बाद हम इसमें Ek chammach namak और Aadha chamma हल्दी डाल करके इसको अच्छे से हम पहले मिक्स करेंगे। तो ये बिल्कुल आपको हम दादी नानी वाला तरीका बता रहे हैं। तो इस तरह से आप नमक और हल्दी को अच्छे से मिला दीजिए, जिससे क्या होगा कि इसका जो एक्स्ट्रा पानी निकलता है वो निकल जाएगा। तो जब पानी अगर आपका निकल जाता है मैंगो से, उसके बाद जब आप इस रेसिपी को बनाएंगे ना तो ये रेसिपी आपकी कभी ख़राब नहीं होगी, ख़त्म हो जाएगी पर ख़राब नहीं होगी। तो इसे हमने नमक हल्दी मिला करके आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था और ये देखिए कितना सारा पानी आम से निकल चुका है। तो इस तरह से आप भी मिला के छोड़ दीजिए, जिससे कि नाम सॉरी आम का जितना एक्स्ट्रा पानी हो वो निकल जाए। और इसके बाद एक चम्मच या फिर किसी किसी की सहायता से हम इसको ऐसे टेढ़ा करके रख देंगे, जैसे जितना इसका सारा पानी निकला हुआ है वो एक एक साइड में इकट्ठा हो जाए। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, गैस ऑन करके चढ़ा देंगे कढ़ाई। तो कढ़ाई या पैन आप कुछ भी ले सकते हैं, बस थोड़ा सा उसका मुंह जो है खुला होना चाहिए। तो कढ़ाई जब गर्म हो जाएगा तो उसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच की जितना सरसों का तेल। और सरसों के तेल के बाद फ्रेंड्स हम इसमें डाल देंगे हींग। तो हींग यहाँ पे बहुत ज़रूरी है, आप ज़रूर डालें, इससे फ्लेवर भी अच्छा आता है और आपको अचार की जो उम्र है वो लंबी भी होती है, जल्दी ख़राब होने नहीं देता है, डाइजेस्ट के लिए भी अच्छा होता है, तो इसे ज़रूर डालें।
और इसके बाद तीन से चार इसमें हम तेज़पत्ते डाल देंगे और सारे ऑयल को कढ़ाई में इस तरह से फैला देंगे जिससे हमारा आम जो है जले नहीं और अच्छे से भुन जाए। और इसी के साथ इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं एक बड़े चम्मच पंचफोरन, बहुत ही ज़रूरी है, इससे आपका टेस्ट और लुक दोनों अच्छा आएगा। और इसके बाद चार से पाँच हमने सूखी लाल मिर्च को तोड़ के डाल दिया है और उसे भी भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे आम को। तो आप सिर्फ आम को ही डालें, पानी को निकाल दें, आप इसे फेंक दें या फिर सब्जी वगैरह में चाहें तो यूज कर सकते हैं। और इसे हम अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। पंचफोरन हींग को आप इसे चलाते हुए अच्छे से आम के साथ मिक्स कर लें और इसके बाद ढक दें। ढकने के बाद फ्रेंड्स आप इसे बीच बीच में चलाते रहें जिससे कि ये जले नहीं और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। गैस की जो लो है वहाँ पे आप मीडियम रखिए और इसे आप चलाते हुए अच्छे से एक दो बार ढक करके पकाइए पहले। तो यहाँ पे हमने इसे चला दिया है, हमने ढक दिया था, फिर अभी वापस से हम इसे खोल के देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो आम है फ्रेंड्स वो सॉफ्ट हो चुका है। तो इसमें हम डाल देंगे यहाँ पे एक बाउल चीनी। तो ये लगभग 200 ग्राम की जितना चीनी है, आधा केजी मतलब 500 ग्राम की जितना हमने यहाँ पे आम लिया था, एक बाउल 100 ग्राम सॉरी 200 ग्राम की जितना हमारे यहाँ पे चीनी है। और यहाँ पे हम डाल देंगे दो बाउल पानी और पानी के साथ इसमें हम डाल देंगे 50 ग्राम किशमिश। बहुत ही टेस्टी लगता है इस रेसिपी में ये। और इसी के साथ इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच हम लाल मिर्च का पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच हम डाल देंगे यहाँ पे गन्ने का सिरका, जो कि आपके अचार को ख़राब होने से बचाता है। अगर आपके पास गन्ने का सिरका न हो तो आप इसकी जगह पे एक से दो चम्मच सोया सॉस भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के गुड़ को हमने तोड़ करके डाल दिया, जो आपके मीठे को बैलेंस करेगा। तो आप गुड़ को डालें, अगर आप चाहें तो सिर्फ गुड़ से भी बना सकते हैं और चाहें तो सिर्फ चीनी से भी बना सकते हैं। तो आपको जैसे पसंद हो आप उस तरह से बनाएं। हम यहाँ पे दोनों यूज कर रहे हैं क्योंकि हमने देखा है दादी लोग दोनों डालती थी तो अच्छा लगता था, तो बस हमने यहाँ पे दोनों ही डाल दिया है। आपको जैसे पसंद हो उस हिसाब से आप बना सकते हैं। और इसे चलाते हुए देखिए हमने अच्छे से इसे पका लिया है और ये आप देख सकते हैं कितनी लुकेड हमारी चटनी बनके तैयार हो चुकी है मैंगो की। तो कई सारे जगहों पे इसे aam ki launji भी बोलते हैं, आम का खट्टा मीठा चटनी भी बोलते हैं। हमारे यहाँ तो आम का इसे अचार ही बोला जाता है। आपके यहाँ क्या बोला जाता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे हमारी जो चटनी है वो सॉरी आम का अचार है वो रेडी हो चुका है। तो इसे हम उतार करके ठंडा कर लेंगे। तो ये ठंडा होने पे ग्रेवी और थिक हो जाएगी। तो ये देख सकते हैं आप इसकी सीरे को, रस को, जो भी आप बोल सकते हैं, कितना गाढ़ा हो गया है ठंडा होने पे। तो सेम इसी क्वालिटी का हमें चाहिए था। अब हम इसे निकाल लेते हैं एक बाउल में।
और ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना प्यारा सा कलर इसका आया हुआ है। तो इस तरह से आप भी बनाइए। और हम इसे फ्रेंड्स आप यकीन मानिए सभी सब्जी और दाल छोड़ कर के इससे ही खाना पसंद करेंगे। कोई आपके दाल सब्जी को पूछेगा भी नहीं जगह आप इस रेसिपी को बना के रखेंगे तो। हमारे यहाँ तो ये बनते देर नहीं लगती, बस सब लोग शुरू हो जाते हैं, बहुत ही पसंद करते हैं इसे। तो आप भी इस रेसिपी को बनाइए। और इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो एयर टाइट कंटेनर में आप इसे स्टोर करके एक से डेढ़ साल तक रख भी सकते हैं। बट क्या होता है कि डेढ़ साल तक ये चलेगा <laughs> नहीं, क्योंकि कितना सारा कोई बनाएगा, बच्चे सब या फिर सभी लोग बहुत पसंद करते हैं, खा भी जाते हैं इसे। तो इसे आप बीच बीच में धूप दिखा करके कम से कम एक साल तक तो आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो दोस्तों आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।